Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। बच्चों, जैसा कि शाम के सात बज चुके हैं और हम लोग यहाँ पे उपस्थित हो चुके हैं, तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Custard Apple. क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Custard Apple. आपको थंबनेल में दिख रहा होगा, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। हम लोग पढ़ेंगे Custard Apple, ठीक है। यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। तो जल्दी से आप लोग सब लोग जुड़ जाइए और फिर हम लोग शुरू करते हैं आज का अपना इंपॉर्टेंट टॉपिक, यानी कि जहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Good good evening Sushmita, good evening Madhu, good evening Arushi. तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। शुरू की जाए, चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे Custard Apple. तो ये आपको दिख रहा है, ठीक है, एनोनेसियस फ्रूट इनको कहा जाता है। गुड इवनिंग रचना। चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। देखो होता क्या है कि आ, ये जो फ्रूट्स होते हैं इनको एनोनेसियस फ्रूट्स बोला जाता है, क्योंकि Custard Apple जो आपका फ्रूट है वो सिर्फ एक फ्रूट है, ठीक है। सर सो थोड़ा स्लो पढ़ाना, ठीक है बच्चा, थोड़ा स्लो पढ़ाएँगे, कोई दिक्कत नहीं, परेशान मत होइएगा आप, ठीक है। जो एनोनेसियस फ्रूट हैं, यानी कि जो आपके एनोनेसियस फ्रूट हैं, इनमें कई सारे फ्रूट्स आते हैं। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रूट है वो आपका Custard Apple है। क्यों? क्योंकि वो ब्रॉडली यानी कि बहुत ज़्यादा क्या किया जाता है, कल्टीवेट किया जाता है। तो इसमें कौन कौन से फ्रूट्स आते हैं वो देख लेते हैं। एक तो आपका Custard Apple आता है जिसको सीताफल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Custard Apple, जिसको सीताफल भी कहते हैं। रवि कुमार सर पीडीएफ कहाँ मिलेगा? बच्चा थोड़ा सा भी समस्या चल रही है, पीडीएफ आपको मिलेगी टेलीग्राम पे, ठीक है। अभी पीडीएफ नहीं अपलोड हो पा रही है किसी कारणवश से, लेकिन आपको सारी पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाएँगी। जो एग्रीकल्चर Agriculture Adda247 का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे हम लोग डालेंगे, सारी पीडीएफ डालेंगे, पुरानी वाली भी डालेंगे, लेकिन अभी फिलहाल में अभी थोड़ा टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से नहीं पढ़ पा रही है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, Custard Apple की बात करते हैं। तो एनोनेसियस फ्रूट्स में कई सारे फ्रूट्स आते हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट फ्रूट है वो है आपका Custard Apple. Custard Apple में आता है, इसी का दूसरा नाम है सीताफल, जो इसका साइंटिफिक नेम है वो है आपका एनोना स्क्वामोसा। क्या है आपका जो नाम है वो है एनोना स्क्वामोसा। दूसरा आता है बुलक हर्ट्स एप्पल या रामफल इसी को भी कहते हैं, और इसका जो दूसरा नाम है वो है अनोना रेटिकुलाटा, ठीक है। बुलक हर्ट्स, are से रामफल और आर से रेटिकुलाटा, थोड़ा सा रिलेट करने में आ जाता है बच्चों। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट बात है वो इंपॉर्टेंट बात ये है कि यहाँ से आपके इनके नाम पूछ लेता है, ठीक है। क्वेश्चन सबसे पहले यहीं से बन जाता है कि इनसे आपके क्वेश्चंस ये पूछ लेगा कि चेरी मोया का साइंटिफिक नेम क्या है या साउर सॉप का साइंटिफिक नेम क्या है, तो यहाँ से भी क्वेश्चंस आपके बन जाते हैं, बहुत ज़्यादा भीतर भी नहीं जाएगा और आपसे क्वेश्चंस भी कर लेगा, ठीक है। उसके बाद तीसरा आता है चेरी मोया, ठीक है।
चेरीमोया, जिसको लक्ष्मण फल भी कहते हैं, और ये आपका साइंटिफिक नेम इसका होता है एनोना चेरीमोला, ठीक है। ये इनके साइंटिफिक नेम्स होते हैं। उसके बाद एक और आता है सावर सॉप, जिसका नाम है अनोना म्यूरिकाटा। ये चार सबसे इंपॉर्टेंट फ्रूट्स हैं जो आपके पूछे जाते हैं। तो इनके आप नाम कुछ भले ही अंदर आप ज़्यादा ना याद कर पाएँ, लेकिन आपको एटलीस्ट इनके चारों के नाम याद होने चाहिए सीक्वेंस से, ठीक है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस बहुत बार देखा गया है, बहुत बार बनता है। चलिए आगे बात करते हैं। कह रहा है कि अमंग these fruits सीताफल यानी कि custard apple is available on a fairly fairly large area. कह रहा है कि जो और फ्रूट्स हैं उनमें सब में सबसे ज़्यादा क्या, सबसे ज़्यादा आपका सीताफल उगाया जाता है। Hence it is commercial importance. कह रहा है कि इसका कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस है तभी इसको ज़्यादा उगाया जाता है। आगे बात करते हैं, the other fruits mentioned above are not available और cultivated on large scale. Custard apple के अलावा जो और फ्रूट्स आपके हैं, कैसे Custard Apple के अलावा जो और फ्रूट्स हैं वो क्या हैं, वो उतने ज़्यादा कमर्शियल लेवल पे ग्रो नहीं कराए जाते हैं और नॉट सो कमर्शियल इंपॉर्टेंस, क्योंकि उतना ज़्यादा इनका कॉमर्शियली इंपॉर्टेंस नहीं है, जिसकी वजह से ये उतने ज़्यादा ग्रो नहीं कराए जाते हैं। जो ग्रो कराया जाता है वो आपका सबसे ज़्यादा होता है सीताफल, ठीक है, सीताफल आपका सबसे ज़्यादा ग्रो कराया जाता है। चलिए बात करते हैं आप Custard Apple की। किसकी बात करते हैं? Custard Apple की बात करते हैं। इसका जो साइंटिफिक नेम होता है मैंने आपको भी बताया, एनोना स्क्वामोसा होता है। फैमिली जो इसकी होती है वो एनोनेसी होती है, इसीलिए इन्हें एनोनेसियस फ्रूट्स भी कहते हैं, ठीक है। ओरिजिन प्लेस आप ध्यान रखेंगे, ओरिजिन प्लेस आपका ट्रॉपिकल अमेरिका होता है, ठीक है। क्या है आपका? ट्रॉपिकल अमेरिका है एनोना एनोनेसियस फ्रूट्स का। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि आगे अब क्या इंपॉर्टेंट है। ये आपका फ्रूट है, आप देख सकते हैं, आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है। ये आपने सबने देखा होगा, ठीक है। विश्वेश तिवारी नमस्ते बच्चा, ठीक है, आपने सबने देखा होगा ये आपके फ्रूट्स हैं। ये क्या Custard Apple है। आपको हो सकता है कि आपके यहाँ शरीफा के नाम से जाना जाता हो या किसी और आपकी नाम भाषा में, आपकी लोकेलिटी में किसी और नाम से भी इसको जानते होंगे, ठीक है। बाकी जो इसका कॉमन नेम है या जो साइंटिफिक नेम है वो आपका Custard Apple या सीताफल या एनोना स्क्वामोसा, ठीक है। चलिए आगे शुरू करते हैं, आगे देखते हैं। The custard apple are the rich source of carbohydrate, protein and fibre, ठीक है। इनमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फाइबर आपका आ, पाया जाता है। यूपी कैटेट के लिए क्लास ले रहे हैं सर। देखो बच्चा, ये जो क्लास हम ले रहे हैं ये सारे एग्जाम्स के लिए आपके काम आएगी, ठीक है, सारे एग्जाम्स के लिए काम आएगी। और हाँ, एक अनाउंसमेंट है अभी अभी सेवन फोर्टी फाइव पे मैं एक अनाउंसमेंट लेके आऊँगा आपके बाद, इस क्लास के बाद एक अगला सेशन है, ठीक है, उसमें दस पंद्रह मिनट का अनाउंसमेंट है, तो आप लोग सब लोग जुड़िए और भी लोगों को जोड़िएगा, ठीक है।
चलिए मिनरल्स की बात करें तो calcium, phosphorus, iron and vitamin C, ठीक है, कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन और विटामिन सी, ठीक है। They are considered as a good source of energy, तो काफ़ी अच्छी एनर्जी प्रोवाइड कराता है क्योंकि इसमें बहुत सारे मिनरल्स पाए जाते हैं, ठीक है। बैंक महा प्लस में डबल वैलिडिटी है क्या, है कि नहीं बच्चा? डबल वैलिडिटी ऑफर चल तो रहा था लास्ट मंथ एंड की वजह से, आप एक बार उसको चेक कर लीजिए, कोड लगा के देख लीजिए। यहाँ पे अगर जैसे वाई फोर फोर थ्री है तो वाई फोर फोर थ्री और ए कोड लगाइएगा, आपको डबल वैलिडिटी अगर होगा तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए, besides high nutritive value it has also a high medicinal value, ठीक है। न्यूट्रिटिव वैल्यू के साथ साथ इसकी क्या, इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी होती है। Oven dried kernel of seed content about thirty percent oil, ठीक है। ये बात शायद आपको ना पता होगी, ठीक है, कि जो इसके सूखे हुए बीज होते हैं, क्या जो इसके सूखे हुए बीज होते हैं उनमें ऑयल पाया जाता है, और लगभग कितना ऑयल पाया जाता है, लगभग थर्टी परसेंट ऑयल पाया जाता है, ठीक है बच्चा। ये बात समझ में आई आपको। Which is used for making soaps, cake is used as manure, ठीक है। केक का मतलब वो केक नहीं जो आप लोग बर्थडे में काटते हो, ठीक है बच्चा, ये ध्यान रखना, वो केक नहीं जो आप लोग खाते हो, आप लोग बर्थडे में काटते हो, नहीं, यहाँ पे केक की मतलब है खली से। किससे मतलब है? केक का मतलब है खली से। खली का आप समझते हो ना, जब आप सरसों का तेल निकालते हो तो उसका जो बाई प्रोडक्ट निकलता है, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, खली बोलते हैं। ऐसे ही तेल निकालने के बाद जो वेस्ट मटेरियल बचेगा उसको इंग्लिश में केक बोलते हैं, ठीक है। तो वो केक है यहाँ पे ना, आप सोचो कि अरे इसमें तो केक भी निकल रहा है, चलो खा लेते हैं, ठीक है, तो इसको खाना नहीं है। बात समझ में आई? ऑयल का इस्तेमाल सोप बनाने में हो जाता है और केक का इस्तेमाल आपका किसके लिए, मैन्योर के लिए, यानी कि खाद के लिए आपका इस्तेमाल हो जाता है। क्यों? क्योंकि इनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की मात्रा पाई जाती है, ठीक है बच्चा, इतनी बात समझ में आई। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। Due to presence of annonine, इसमें एक कंपाउंड पाया जाता है जिसका नाम होता है एनोनिन। क्या नाम होता है? जिसका नाम होता है एनोनिन। एनोनिन पाया कहाँ जाता है? लीव्स में, स्टेम्स में and other parts of the plants, ठीक है। ये पौधों की पत्तियों में, स्टेम में और उसके अन्य पार्ट्स जो होते हैं वहां पे पाया जाता है। अब ये करता क्या है, देखो ये तो एनोनिन पाया जाता है, ये तो आपको पता चल गया, और पाया कहाँ जाता है ये भी पता चल गया कि पत्तियों में, लीव्स पे, स्टेम पे और अदर पार्ट्स पे पाया जाता है। करता क्या है कि ये कैसा होता है, ये बिटरनेस होता है, यानी कि तीखा होता है, जिसकी वजह से जो जानवर होते हैं, यानी कि जो एनिमल्स हैं, जैसे गोट हो गए, कैटल हो गए या और एनिमल्स हो गए, वो इस प्लांट को नहीं खाते हैं। ठीक है, किसकी वजह से? एनोनिन की वजह से वो इस पे अटैक नहीं करते हैं और वो इसको खाते नहीं है। इसीलिए आपने अगर देखा होगा शरीफा के पेड़ को या Custard Apple के पेड़ को कोई भी जानकर जानवर नहीं खाता है। The leaves of sitaphal yield a tetrahydro isoquinoline alkaloid. उसके बाद इसकी पत्तियों में एक और केमिकल पाया जाता है जिसका नाम है टेट्राहाइड्रो आइसोक्यूनोलाइन एल्कलाइड। ठीक है, जो काम करता है एक कार्डियोटॉनिक के लिए। ठीक है, कैसे? जो आपके हृदय संबंधी समस्याएं होती हैं उनको ठीक करने के लिए, यानी कि आपके हृदय संबंधी समस्याओं को निजात दिलाने के लिए या उनसे दूर करने के लिए एक टेट्राहाइड्रो आइसोक्यूनोलाइन एल्कलाइड पाया जाता है, जिसके इस्तेमाल से ये एक कार्डियोटॉनिक का काम करता है, यानी कि आपकी बॉडी को फिट रखने का काम भी करता है। ठीक है, ये एक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज है किसकी? आपके Custard Apple की। तो आप ध्यान रखेंगे इस बात को। बात समझ में आई बच्चों? चलिए, it was identified as a higenamine, जिसको यानी कि किसको, हाइड्रो आइसोक्यूनोलाइन आपका एल्कलाइड जो है उसको हाइजेनामाइन के उससे आइडेंटिफाइड किया गया है। किससे? हाइजेनामाइन से। ठीक है, हाइड्रो आइसोक्यूनोलाइन को हाइजेनामाइन भी कहा गया है। बात समझ में आई? चलिए, एन एल्कोहल एनकोरिन, एक एल्कोहल पाया जाता है जिसका नाम है एनकोरिन। क्या नाम है? Encorin has been extracted and this is considered to possess insecticidal property. देखो, एक एनकोरिन पाया जाता है, अल्कोहल है, जिसका काम है या जो काम करता है एज ए इंसेक्टिसाइड। इंसेक्टिसाइड तो आप समझते हो ना, ठीक है, कि इंसेक्ट वगैरह को मारने के लिए जो काम किया जाता है, किल करने के लिए जिसमें प्रॉपर्टीज होती हैं, वो आपका इंसेक्टिसाइड होता है। तो एनकोरिन जो है, तो आपसे ये पूछा जाएगा कि एनकोरिन जो है एक इंसेक्टिसाइड है, किस प्लांट से प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो आप बताएंगे कि जो एनोनेसियस फ्रूट्स हैं या Custard Apple है उससे आपका पाया जाता है। The trace of hydrocyanic acid यानी कि HCN have been found in leaf, bark and root. उसके साथ साथ इसमें HCN भी पाया जाता है। ठीक है, हाइड्रोसाइनिक एसिड भी आपका इसमें पाया जाता है। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है बच्चा, काफी इंपॉर्टेंट स्लाइड है ये। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट स्लाइड है और यहाँ से काफी सारे क्वेश्चंस आपके बनने की उम्मीद रहती है। चलिए अब आगे चलते हैं, बात करते हैं क्लाइमेट की। किसकी? क्लाइमेट की बात करते हैं तो सीधे सीधे अगर बात करें तो ये सब ट्रॉपिकल फ्रूट है। कैसा है? सब ट्रॉपिकल फ्रूट है और वार्म क्लाइमेट को प्रेफर्ड करता है। कैसा? Preferred warm and moderate winter and humidity.
कह रहा है गर्म मौसम चाहिए और कब, मॉडरेट और विंटर ह्यूमिडिटी के साथ में। इतनी बात समझ में आई, ठीक है। ये भी देखो कुछ इसमें स्पीसीज हैं जो डॉर्मेंसी करती हैं, कुछ स्पीसीज हैं जो डॉर्मेंसी नहीं करती हैं। तो कुछ जो प्लांट्स हैं, the tree remains dormant for a short period during cold season, that is month of December to February. दिसंबर से फरवरी का जो महीना होता है उसमें आपके जो पौधे हैं वो क्या करते हैं, वो डॉर्मेंसी शो करते हैं, ठीक है। डॉर्मेंसी में आपको मालूम है कि जब पौधा डॉर्मेंसी में जाएगा तो अपनी लीव्स को क्या करेगा, लीव्स को गिरा देगा, यानी कि सेड कर देगा। उसके बाद अगर आपका टेम्परेचर हाई हो जाता है, high temperature affect fruit growth and yield due to soil moisture stress. अगर आपका टेम्परेचर हाई हो गया है और वहां पे जब हाई टेम्परेचर हो जाएगा तो जो सॉइल का मॉइस्चर है वो क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या समस्या आएगी, जिसकी वजह से समस्या आएगी कि वहां पे आपके प्लांट्स की ग्रोथ में दिक्कत आएगी। बोलो बात समझ में आई? चलिए अब आगे देखते हैं, बात करते हैं सॉइल की। किसकी बात करते हैं? बात करते हैं सॉइल की। तो ये आपका थोड़ा सा हार्डी होता है नेचर में। हार्डी इसलिए है क्योंकि ये sandy, rocky, gravel and even of heavy soil. तो ये कैसा हर टाइप की सॉइल में आपका ग्रो कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है? तो ये हर टाइप की सॉइल में ग्रो कर रहा है, जिसकी वजह से ये हार्डी होता है, ठीक है। Tree it rather shallow rooted, so it does not require a deep soil, but drainage should be proper. कह रहा है कि ज़्यादा इसकी जो रूट्स होती हैं वो बहुत गहरी नहीं जाती हैं, तो इसको बहुत ज़्यादा डीप सॉइल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। साथ ही साथ ये कह रहा है कि आपका जो ड्रेनेज फैसिलिटी है, क्या यानी कि जल का जो निकास है वो प्रॉपर आपका होना चाहिए, ठीक है। अगर जल का निकास नहीं होगा तो फिर आपके प्लांट्स को प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद सफर्स फ्रॉम वाटर लॉगिंग, मैंने वही बताया कि अगर ड्रेनेज नहीं होगा तो वाटर लॉगिंग की समस्या होगी और आपके प्लांट्स को क्या होगी, दिक्कत होगी। It can tolerate salinity great extent but does not withstand alkalinity. कह रहा है कि सैलिनिटी को टॉलरेट कर सकता है लेकिन एल्कलिनिटी को क्या ज्यादा टॉलरेट नहीं कर पाएगा, ठीक है। सैलिनिटी को टॉलरेट कर लेगा बट एल्कलिनिटी को टॉलरेट नहीं करेगा। इतनी बात समझ में आई बच्चे? चलिए अब आगे चलते हैं, बात करते हैं वैरायटी की। किसकी बात करते हैं? बात करते हैं वैरायटी की। तो सबसे पहली वैरायटी है बालनगर, उसके बाद वाशिंगटन, ठीक है। वाशिंगटन के जो फ्रूट होते हैं, colour of the fruit like red custard apple. हो सकता है आपने लाल Custard Apple नहीं देखा होगा, लेकिन बच्चा कुछ वैरायटी हैं जिनका फ्रूट लाल होता है।
ठीक है, इतनी बात समझ में आई। उसके बाद आगे चलते हैं, crimson custard apple, yellow custard apple और मैमोथ, ये भी एक वैरायटी आपकी होती है। ठीक है, चलिए उसके बाद कह रहा है some of the variety grown commercially in different agro climatic zone. कह रहा है कि कुछ और वैरायटी हैं जो अलग अलग एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स में उगाई जाती है। देखते हैं कौन कौन सी वो वैरायटी है। तो कह रहा है लाल सीताफल, मैमोथ, बालनगर, उसके बाद ब्रिटिश गिनी, आपका pink mammoth, Iceland gem, Washington, Arka, Sahan और एटीमोया, ये आपकी वैरायटी है। बच्चा मैंने बहुत वैरायटी नहीं लिखी है, लेकिन जो भी वैरायटी आपकी स्लाइड में मेंशन है वो सारी वैरायटी कहीं ना कहीं से इंपॉर्टेंट आपकी होती हैं। ठीक है, सारी वैरायटी क्या होती हैं आपकी इंपॉर्टेंट होती हैं। तो चलिए इन सारी वैरायटीज़ को आप ध्यान रखेंगे, जिसमें खासकर वाशिंगटन, मैमोथ और आपका अर्का, सहान, आइसलैंड जेम वगैरह जो वैरायटीज़ हैं वो आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट वैरायटी हैं, आप उनको ध्यान रखेंगे। ठीक है, इतनी बात समझ में आई बच्चों? आगे चले, चलिए आगे चलते हैं। तो बात करते हैं प्रोपोगेशन की। किसकी बात करते हैं? बात करते हैं प्रोपोगेशन की कि प्रोपोगेशन कैसे किया जाता है। I think आपको मालूम होगा कि इसका जो प्रोपोगेशन है वो वाया सीड किया जाता है। कैसे? मोस्टली आपका सीड क्या जाता है, कॉमनली आपका सीड से प्रोपोगेट होता है। Fresh seed germinate in twenty to thirty days. कह रहा है कि जो फ्रेश सीड्स होते हैं वो कितने दिन में जर्मिनेट हो जाते हैं? वो आपके 20 से 30 दिन में जर्मिनेट हो जाते हैं। बात समझ में आ रही बच्चों? आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हो, कमेंट करो तो पता चलेगा समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ठीक है, जो फ्रेश सीड्स होते हैं वो 20 से 30 दिन में क्या हो जाते हैं? जर्मिनेट हो जाते हैं। ठीक है, seed propagation result in variability in plant vigour, prolonged juvenility and inferior fruit quality. मैंने आपको कई सारी बार क्लास में बताया है कि जो सीड से प्रोपोगेशन करते हैं उनमें वेरिएबिलिटी आती है। जुवेनाइल जो फेज होता है, जुवेनाइल फेज समझ रहे हो ना, कि वेजिटेटिव ग्रोथ से लेके और रिप्रोडक्टिव ग्रोथ के बीच का जो फेज होता है उसको जुवेनाइल फेज कहते हैं। ठीक है, तो वो फेज बहुत लंबा होता है। इंफीरियर फ्रूट क्वालिटी, जैसा आपका मदर प्लांट होगा वैसा आपका ये प्लांट नहीं होगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। अब वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की अगर बात करें तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन बडिंग से, इनार्चिंग से और ऑन, ठीक है, ये यहाँ पे थोड़ा गलत लिख गया है, ठीक है, एंड हाँ ऑन सीडलिंग की बात कर रहा है, यानी कि जो सीडलिंग्स होती हैं उन पे क्या करते हैं, उन पे आपका वेजिटेटिव प्रोपोगेशन करते हैं। ठीक है, सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो बडिंग है और आपका इनार्चिंग है। क्या है? बडिंग है और आपका इनार्चिंग है। ठीक है, एनोना रेटिकुलाटा, क्या? Annona reticulata ensure genetic uniformity, ठीक है, यानी कि जेनेटिक यूनिफॉर्मिटी शो करता है। उसके बाद budding is usually done In early spring और इन द ऑटम. कह रहा है कि अर्ली स्प्रिंग यानी कि जो बसंत है आपका, ठीक है, उसमें आपका बडिंग किया जाता है। और इनार्चिंग आपकी कब की जाती है? Should be carried out early spring using one year mature old scion and more than one year old root stock. तो ये मैंने आपको बताया है कि चाहे आप इनार्चिंग करो, चाहे आप कटिंग करो या आप क्या करो, बडिंग करो, तो आपका जो सूट है वो लगभग लगभग एक साल का आपका होना चाहिए, ठीक है। तो वहीं ये कह रहा है साइन, तो आप लोग समझ रहे होंगे कि साइन किसको कहते हैं, ठीक है। तो जो साइन है वो एक साल पुरानी हो और आपका जो रूट स्टॉक है वो भी आपका एक साल पुराना हो। दोनों की जो प्रोपोगेशन कब करते हैं वो अर्ली स्प्रिंग के टाइम पे आपका प्रोपोगेशन करते हैं, ठीक है बच्चे। चलिए अब आगे चलते हैं और आगे देखते हैं प्लांटिंग की। किसकी? आगे बात करते हैं प्लांटिंग की। किसकी बात करते हैं? प्लांटिंग की बात करते हैं और देखते हैं कि प्लांटिंग कब, कैसे और कितनी डिस्टेंस पे की जानी चाहिए। किस पे, कब, कैसे और कितनी डिस्टेंस पे की जानी चाहिए। चलिए देखते हैं, आगे प्लांटिंग की बात करते हैं। The distance of planting on poor soil, क्या? The distance of planting on poor soil is चार metre and as a good soil is from five to seven metre both ways in square system. कह रहा है कि अगर आपकी सॉइल पुअर है, कैसी, ठीक है, व्हाट इज इनार्चिंग? इनार्चिंग बच्चा एक प्रपोगेशन का मेथड होता है, ठीक है, इनार्चिंग एक प्रपोगेशन का मेथड होता है और इससे आपका प्रपोगेशन क्या आता है। बाकी आपको अगर डिटेल में देखना है तो प्रीवियस वीडियो एक प्रपोगेशन का पड़ा है इसी वाली सीरीज के साथ, वहां पे आप देख लो, वहां मैंने इसको डिटेल में बताया है, ठीक है बच्चे। चलिए, तो स्क्वायर सिस्टम में क्या करते हैं, स्क्वायर सिस्टम में इसको लगाते हैं। अगर आपकी सॉइल पुअर है तो चार मीटर पे, अगर आपकी सॉइल अच्छी कंडीशन में है तो पाँच से सात मीटर में इसको हम लगाते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ आई। Closer planting is recommended in rainfed region. कह रहा है कि जहां पे रेनफीड कंडीशन है वहां पे प्लांटिंग क्लोजर करते हैं। कैसे? पास पास करते हैं। रेनफीड कंडीशन में हम लोग प्लांटिंग क्या करते हैं, पास पास करते हैं, with a view to improve pollination by maintaining more humidity. कह रहा है कि पॉलिनेशन जो है वो भी कैसा होता है, हमारा मेंटेन हो जाता है क्लोजर प्लांटिंग की वजह से। चलिए अब आगे बात करते हैं, the best time of planting custard apple is beginning of rainy season. मैंने आपको बताया है कि जब भी आपको कोई डाउट लगे तो जो एवरग्रीन प्लांट्स हैं, most of the evergreen plants जो भी हैं, उनका जो आपका प्लांटिंग का सीजन होता है वो रेनी सीजन में ही होता है, ठीक है। किसमें होता है? रेनी सीजन में होता है। तो कह रहा है कि beginning of rainy season to avail the advantage of rain water. कह रहा है कि जब रेनी सीजन में आप प्लांटिंग करोगे उस टाइम आपके पास रेन वाटर सफिशियंट होगा, जिससे आपका प्लांट्स इजीली स्टेबल हो जाएगा। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, आगे चलें। अब बात करते हैं ट्रेनिंग और प्रूनिंग की। किसकी? ट्रेनिंग और प्रूनिंग की बात करते हैं और देखते हैं। Newly planted custard apple plants are trained with a wooden sticks. कह रहा है कि जब नए प्लांट्स लगाते हैं तो उनके साथ एक वुडन स्टिक लगाते हैं ताकि वो इसको सपोर्ट दे सके। क्या कर सके? सपोर्ट दे सके, प्लांट्स इधर उधर क्या ना हो, प्लांट्स इधर उधर आपके गिरे नहीं, ठीक है। Fixed near the stem it will help to grow plant straight. कह रहा है कि जब वुडन स्टिक पास में लगा देंगे तो क्या होगा, तो आपके जो प्लांट्स हैं वो उसके सपोर्ट के सहारे ग्रो कर जाता है। The plants are train to a single stem up to one metre. कह रहा है कि आपका जो प्लांट है उसको सिंगल स्टेम तक, यानी कि ऊपर सिंगल स्टेम तक क्या करना है, सिंगल स्टेम तक एक मीटर तक ग्रो कराना है। उसके बाद आप उसको ट्रेन कर सकते हैं, चाहे तो आप उसको ओपन सेंटर्स में ट्रेन कर दें या आप उसको मॉडिफाइड में ट्रेन कर सकते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आई बच्चे? चलिए अब आगे चलते हैं, बात करते हैं फ्लावरिंग और फ्रूटिंग की। किसकी बात करते हैं? बात करते हैं फ्लावरिंग की और फ्रूटिंग की। तो फ्लावरिंग और फ्रूटिंग की अगर बात की जाए तो देखते हैं custard apple has a short juvenile period, the plants begin flower within four year of planting. Juvenile period का मतलब आपको समझ में आ रहा है ना? अगर नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करके बताओ, ठीक है। तो कह रहा है the plants begin flower within four year of planting. कह रहा है कि प्लांटिंग के चार साल बाद, यानी कि प्लांटिंग के चार साल बाद क्या होता है, आपका जो प्लांट्स है वो फ्लावरिंग करने लगता है। Annona species bear flower on old and new current shoot. कह रहा है कि जो एनोना फ्रूट्स होते हैं, ठीक है, जो एनोना फ्रूट्स हैं वो ओल्ड सूट पे भी आते हैं और न्यू सूट यानी कि करंट सूट पे, यानी कि करंट ग्रोथ पे भी आते हैं, करंट सीजन ग्रोथ पे भी आते हैं और आपके ओल्ड सूट पर भी आते हैं, ठीक है। बात समझ में आई बच्चे? The flower period of custard apple is very commencing from March April and continues up to July August. कह रहे हैं कि जो फ्लावर्स निकलते हैं वो मार्च अप्रैल से निकलना स्टार्ट होते हैं और कब तक निकलते रहते हैं, निकलते रहते हैं आपके जुलाई अगस्त तक, ठीक है। लेकिन इसमें भी आपका जो पीक फ्लावरिंग का टाइम है, किसका, पीक, पीक फ्लावरिंग, यानी कि जब फ्लावरिंग अपने चरम पे होती है, यानी कि सबसे ज्यादा फ्लावरिंग होती है, वो आपका अप्रैल और मई के महीने होते हैं जब आपकी सबसे ज्यादा फ्लावरिंग होती है। कब? जब आपकी सबसे ज्यादा फ्लावरिंग होती है, किस महीने में? अप्रैल और मई के महीने में आपकी सबसे ज्यादा फ्लावरिंग होती है। स्टार्ट हो जाएगी आपकी कब से?
स्टार्ट हो जाएगी आपकी मार्च अप्रैल से और चलेगी आपकी कब तक, जुलाई अगस्त तक। लेकिन जो पीक फ्लावरिंग का टाइम है वो आपका होता है अप्रैल और मई के महीने तक, ठीक है। जुवेनाइल का मतलब होता है कि जब आपने पौधा लगाया, वेजिटेटिव ग्रोथ उसने की, और वेजिटेटिव ग्रोथ से जब वो रिप्रोडक्टिव, यानी कि रिप्रोडक्टिव का मतलब है कि जब उसमें फ्लावर और फ्रूट्स बनना स्टार्ट होंगे, ठीक है, तो उससे पहले का जो पीरियड होता है वो जुवेनाइल पीरियड होता है। जुवेनाइल को अगर हिंदी में बोलें तो एक तरीके से शायद यौनावस्था ऐसे कुछ करके बोलते हैं, ठीक है। तो उस अवस्था में जब आपका प्लांट्स होता है, यानी कि वो एक ऐसी स्टेज है जहां से पौधा वेजिटेटिव ग्रोथ से आपके रिप्रोडक्टिव फेज में इंटर करता है, उसको जुवेनाइल पीरियड बोला जाता है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई बच्चे? चलिए अब आगे चलते हैं, अब बात करते हैं स्टोन फ्रूट की। यहां से क्वेश्चन बनता है एनोना में, क्यों? क्योंकि स्टोन फ्रूट एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। क्या है? फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ठीक है, फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, मतलब यानी कि स्टोन फ्रूट बन जाते हैं, यानी कि फ्रूट क्या हो जाते हैं, हार्ड हो जाते हैं, जिनको हम स्टोन फ्रूट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? जिनको हम स्टोन फ्रूट्स कहते हैं, यानी कि जो फ्रूट्स हैं वो हार्ड हो जाते हैं। क्यों हार्ड होते हैं अब ये देख लेते हैं। The sitaphal plants go to dormancy immediately after the harvest of the crop. कह रहा है कि जैसे आप क्रॉप का हार्वेस्ट करते हैं, आपका जो सीताफल का प्लांट है वो क्या करता है, वो हार्वेस्टिंग उसमें सॉरी वो आपका डॉर्मेंसी में चला जाता है, ठीक है। तो कह रहा है in neglected tree the dormancy start very early. कह रहा है कि कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं, कुछ नेग्लेक्टेड ट्री ऐसे होते हैं जो डॉर्मेंसी पहले स्टार्ट कर देते हैं, यानी कि आपका प्लांट, माफ करना, आपका फ्रूट हार्वेस्ट नहीं हुआ है। कहते हैं कि आपका फ्रूट प्लांट से हार्वेस्ट नहीं हुआ है और पौधा किसमें चला जाता है, पौधा आपका डॉर्मेंसी में चला जाता है। तो उसी टाइम पे क्या होता है, at this junction the fruits on the tree suddenly turn brown. <coughs> कह रहा है कि फ्रूट आपने हार्वेस्ट नहीं किए और पौधा आपका डॉर्मेंसी में चला गया, तो जैसे ही पौधा आपका डॉर्मेंसी में जाएगा तो उस पे जो फ्रूट्स लगे हुए हैं वो फ्रूट्स किसमें आपके तुरंत कैसे हो जाते हैं, पीले पड़ जाते हैं, या सॉरी ब्राउन हो जाते हैं, यानी कि भूरे हो जाते हैं। तो बिना हार्वेस्ट किए हुए अगर प्लांट्स डॉर्मेंसी में चला गया, ठीक है। सर आप कौन से एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं? बच्चा मैंने यूपी पीसीएस डीएचओ का मेंस लिखा है अभी, ठीक है।
सडनली टर्न्स ब्राउन, यानी कि जैसे ही वो फ्रूट्स आपके टर्न ब्राउन कलर में कन्वर्ट होंगे तो वही फ्रूट्स क्या कहलाते हैं, वही फ्रूट्स आपके कहलाते हैं स्टोन फ्रूट्स, ठीक है। Such fruits are known as stone fruits, क्या कहलाते हैं, वही फ्रूट्स आपके स्टोन फ्रूट्स कहलाते हैं, ठीक है। क्या कहलाते हैं, वही फ्रूट्स आपके स्टोन फ्रूट्स कहलाते हैं। ये एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है, ठीक है। क्या बताएं बच्चा, यूपी पीसीएस का नाम सुना है आपने? UP PSC, Uttar Pradesh public service commission, Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग, ठीक है। उसमें एग्जाम होता है डिस्ट्रिक्ट horticulture ऑफिसर्स का, ठीक है। तैयारी करिए, आप लोग भी बनेंगे, ठीक है। अभी एग्जाम होगा, अभी अगले साल से फिर आएंगी वैकेंसी, तैयारी करते रहिए, मेहनत करते रहिए, जरूर सक्सेस मिलेगी, सफलता जरूर मिलेगी, ठीक है बच्चे। चलिए, इतनी बात समझ में आई आपको, यहां तक सारा क्लियर है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और आगे देखते हैं। अब बात करते हैं कुछ पेस्ट और डिजीज की, जो इंपॉर्टेंट पेस्ट हैं और जो डिजीज हैं उनकी बात करते हैं। तो ये आपका पेस्ट है, एक ही पेस्ट मुझे इंपॉर्टेंट लगा तो मैंने यहाँ पे आपके लिए कंसीडर किया है, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा सा सहूलियत मिलेगी। बच्चा नाम बहुत अजीबो गरीब है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, देख के डरना नहीं है, ठीक है। दो तीन बार पढ़ोगे, देखोगे, रिलेट करोगे, ठीक है, तो वहां से आपको चीजें याद होने लगेंगी, ठीक है। हाँ बिल्कुल, बीएससी एग्रीकल्चर कर रहे हैं, एमएससी एग्रीकल्चर करिए, बहुत अच्छी बात है। बीएससी एग्रीकल्चर किया है बच्चा, एमएससी एग्रीकल्चर करिए, बहुत अच्छी बात है। बीएससी तक सीमित मत रहिए, आप मास्टर्स भी करिए। मेरी उन सारी बच्चों से एक अपील है, जो बच्चे बीएससी कर रहे हैं, लास्ट ईयर में हैं या कर चुके हैं, आप लोग मास्टर्स जरूर करिए और मास्टर्स किसी अच्छी यूनिवर्सिटी से करिए, किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से करिए, ठीक है। क्योंकि एग्रीकल्चर में अगर आपको आगे सर्वाइव करना है, आपको अच्छी ग्रोथ करनी है, तो कम से कम आपके पास मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए। क्योंकि बीएससी के लिए आजकल इतने सारे कॉलेजेस खुल गए हैं ना, हर कोई बीएससी की डिग्री लिए बैठा है, और अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो कोई आपको पूछेगा नहीं। तो बीएससी करने के बाद आप मास्टर्स करिए, मास्टर्स करने के साथ साथ आप अपने पास नॉलेज बनाइए, तभी आप किसी भी फील्ड में जाएंगे, आप अपने आप को सर्वाइव कर पाएंगे, ठीक है। चलिए, आ, तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट लगता है वो लगता है मिलीबग। क्या लगता है? मिलीबग। मिलीबग का नाम देखो बच्चों, नाम बहुत कठिन है, ठीक है, तो परेशान ना होना, इसको धीरे धीरे पढ़ना, ठीक है। सर एलपीयू से एमएससी एग्रीकल्चर करना सही रहेगा? बच्चा सही तो कहीं से रहेगा, लेकिन आप एलपीयू तब प्रेफर्ड करो जब आपको लगे कि आपका किसी स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज में एडमिशन नहीं हुआ है, ठीक है, तब then you can go LPU. LPU सिर्फ ब्रांडिंग है, उतना अच्छा कहीं कुछ नहीं है, ठीक है। जितना आप सीखने को सरकारी यूनिवर्सिटी में मिलेगा उतना आप कहीं नहीं सीख पाओगे, ठीक है।
आप जरूर एमएससी करिए, पहले प्रेफरेंस रखिए कि आपको किसी अच्छी यूनिवर्सिटी से करना है, किसी स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से एडमिशन लेना है। उसके बाद अगर आपका मान लो किसी कारण बस आ, उतना अच्छा नहीं बन पाता है तब आप जा सकते हैं, ठीक है। तो ये देखो नाम है इसका फेरिसिया विरगेटा, बहुत अटपटा नाम है, आप इसको थोड़ा सा ध्यान रखिए, दो चार बार पढ़िए तभी जाके आपको ये समझ में आएगा। तो these cause blemishes of fruits and the pest can be controlled by spraying of dichlorvos. ये मैंने आपकी नॉलेज के लिए लिख दिया है, कभी भी अगर आपसे क्वेश्चंस पूछेगा, ठीक है, ठीक है। आईसीआर का है क्या भैया, आईसीआर का क्या है, आप क्वेश्चन पूरा करिए तब मैं आपका जवाब दूं, मुझे क्वेश्चन ही नहीं समझ में आया कि आप क्या कह रहे हैं। सर एमएससी एग्रीकल्चर का प्लेसमेंट होता है क्या एलपीयू में? बच्चा प्लेसमेंट का देखो हंड्रेड परसेंट कोई कहीं गारंटी नहीं होती है। प्लेसमेंट आप में अगर दम है तो आप प्लेसमेंट ले लेंगे, आप में दम नहीं है तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़िए आप प्लेसमेंट नहीं ले पाएंगे। प्लेसमेंट की गारंटी पेपर पे नहीं होती है, प्लेसमेंट की गारंटी आपकी दम पे होती है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन है एंथ्रेक्नोज, ये आपकी डिजीज है, ठीक है, ग्लोमेरेला और सैंगुलाटा, ठीक है, ग्लोमेरेला सैंगुलाटा ये कॉजल ऑर्गेनिज्म है जो आपका एंथ्रेक्नोज कॉज करता है, ठीक है। चलिए इसमें देखो ये आपके लिए मैंने लिख दिया है, यहां से क्वेश्चंस नहीं बनते। अगर horticulture से आपकी डिजीज पूछी जाएंगी तो डिजीज में आपसे बहुत ज्यादा डीप नहीं पूछता है, आपसे सिर्फ और सिर्फ ये पूछेगा कि ये फंगस है, बैक्टीरिया है, वायरस है। अगर वायरस है तो कौन सा वायरस है उसका नाम पूछ लेगा, वायरस किसने ट्रांसमिट किया ये पूछ लेगा, ठीक है। अगर डिजीज है तो फंगस बैक्टीरिया क्या है, बैक्टीरिया का कॉजल ऑर्गेनिज्म पूछ लेगा बस, और पूछ लेगा कि ये डिजीज किस क्रॉप से रिलेटेड है। इतने से ज़्यादा आपको डिजीज में नहीं पूछता है। Production Technology में अगर आपसे क्वेश्चंस बन रहे हैं डिजीज के तो इससे ज़्यादा आपके लिए नहीं पूछता है। तो ये मैंने एक डिजीज और एक पेस्ट जो मुझे इसके लिए इंपॉर्टेंट लगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। डिजीज और पेस्ट के जो क्वेश्चंस बनते हैं वो सबसे ज़्यादा बनते हैं आ, आपकी जो मेजर क्रॉप्स हैं, जैसे मैंगो हो गया, बनाना हो गया, पपाया हो गया, ठीक है, ग्रेप्स हो गया, पियर एप्पल हो गया, पियर हो गया, इनके से क्वेश्चंस ज़्यादा बनते हैं। सर इनका पीडीएफ नोट्स टेलीग्राम पे मिल जाएगा? बच्चा मिलेगा, थोड़ा सा टेक्निकल एरर चल रहा है जिसकी वजह से अभी ये अपलोड नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है। हम लोग कोशिश काफ़ी दिन से कर रहे हैं, बहुत बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि आप लोग टेलीग्राम पे डालिए सर पीडीएफ, हम नहीं डाल पा रहे हैं, थोड़ी सा ग्लिचेज चल रहे हैं, तो हम इसको अपडेट कराएंगे और हम सारे पीडीएफ आपको एक साथ देंगे, ठीक है। आप चैनल ज्वाइन कर लीजिए, हम वहाँ पे सारे पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराएंगे, बिल्कुल ये हमने आपसे कहा है तो आपके साथ होगा, ठीक है। चलिए और किसी का कोई सवाल है?
आज की हमारी इतनी क्लास थी। ये आपके कोर्सेज हैं, राजस्थान Agriculture Foundation कोर्स और राजस्थान का प्री पीजी कोर्स। वाई चार सौ तैंतालीस कोड है, वाई चार सौ तैंतालीस ए कोड, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और आप देख सकते, आप जो परचेज करना चाहें वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। कल मेरा एग्ज़ाम है आईसीआर का, ये उसमें तैयारी में से है सर, ये पूछा बस। देखो बच्चा, अगर आपके एग्रीकल्चर के क्वेश्चंस आएंगे, देखो आईसीआर आईआरआई का टी वन की बात कर रहे हो आप, तो उसमें इतना डीप इससे नहीं आएगा। ये क्लास उसके लिए परफेक्ट नहीं है, ये क्लास उनके लिए है जो बीएससी एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स किए हुए हैं, एमएससी कर रहे हैं या एमएससी करना चाह रहे हैं या किसी और तैयारी के लिए कर रहे हैं जहाँ पे जो उनकी डिग्री मांगी जाती है बीएससी एग्रीकल्चर, ये उनके लिए है। आपका जो आईआरआई टी वन का एग्जाम है उससे ये वाली क्लास बहुत ज़्यादा ऊपर की है। आप यहाँ पे अपना टाइम मत वो करिए, आपने देखा बहुत अच्छा लगा, आप शेयर करिए इसको, अच्छी बात है, लेकिन यहाँ से आपके क्वेश्चंस उसमें नहीं आएंगे, ठीक है। एक दो क्वेश्चन अगर आ भी गया एग्रीकल्चर का तो उससे आपका कोई भला नहीं होने वाला है, ठीक है। और हाँ, एक आपके लिए अनाउंसमेंट है, अभी 7:45 पे मैं एक सेशन लेके आऊँगा आपके लिए, खासकर उन बच्चों के लिए जो अभी एमएससी के लिए क्वेरीज कर रहे थे, तो अभी आप हमारे साथ जुड़िए 7:45 पे, ठीक है। 5-7 मिनट बाद मैं सेशन लेके आऊँगा, तो वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे बिल्कुल कंप्लीट आपकी जो भी क्वेरीज हैं वो आप बताइएगा, हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। कुछ अनाउंसमेंट करनी है वो अनाउंसमेंट करेंगे, ठीक है। तो ज़रूर जुड़िएगा। चलो तो फिर मिलते हैं अभी थोड़ी देर बाद। हाँ, ये सारा जो आपका क्वेश्चन है गरिमा, ये सारे क्वेश्चंस के जवाब हम अभी 7:45 पे जो सेशन लेके आ रहे हैं उसमें सारे क्वेश्चन के हम जवाब आपको देंगे, ठीक है बच्चा। अभी यहीं पे मिलिएगा Agriculture Adda247 पे सात सेवन फोर्टी फाइव पे, हम वहां पे आपके सारे जवाब देंगे, ठीक है। चलिए तो फिर तब तक के लिए जय हिंद, और अभी 7:45 पे आप जरूर मिलिएगा।